Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं सुजाता, आप देख रहे हैं मोमीज़ डायरी हिंदी। सीखो तो पूरा सीखो। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों को बोलना कैसे सिखाएं और किस एज में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या फिर स्पीच थेरेपी स्टार्ट करनी चाहिए।
मेरे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।
तो इसमें सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट टिप है कन्वर्सेशन। बच्चे के साथ बात करें, जितना ज़्यादा हो सके बात करें। जब आप बच्चे के साथ खेलते हैं तो चुपचाप बैठ के ना खेलें, बच्चे के साथ बोलते रहें। मान लीजिए आप बच्चे के साथ एनिमल्स से खेल रहे हैं तो उन एनिमल्स के बारे में बात करें कि ये है लायन, ये है एलिफेंट, ये दोनों आ रहे हैं, अब इन दोनों का झगड़ा हो जाएगा, या फिर ये दोनों अब खाना खाएंगे, इनको भूख लग गई। ऐसे कुछ भी आपको स्टोरी बना के बच्चे के साथ जब खेलते हैं तो बोलते रहना है, उनके साथ कन्वर्सेशन करते रहना है। अगर आप बच्चे को नहाने लेके जा रहे हैं उस टाइम पे भी आप उसके साथ बातें करते रहिए कि अब मेरा बेटा नहाएगा, ये है बाल्टी, ये है टब, ये है डिब्बा, अब हम डिब्बे से पानी डालेंगे, पहले आपके हाथ साफ़ करेंगे फिर आपके पैर साफ़ करेंगे। तो ऐसे आप वर्ड्स यूज़ करते रहिए, बोलते रहिए, पता नहीं बच्चा किस वर्ड को कैच कर ले और कब बोलने लग जाए। तो अगर आप बच्चे के साथ चुपचाप सारे काम करते रहेंगे तो वो कैसे सीखेगा? कि बोलना सीखने के लिए ज़रूरी होता है बच्चा सुने। तो अगर बच्चा सुनेगा ही नहीं तो बोलेगा कैसे? तो बच्चा जब सुनता रहेगा पूरा दिन, रोज़ हर रोज़ बहुत सारे वर्ड्स, सेम वर्ड्स सुनता रहेगा, तो उनमें से कोई ना कोई वर्ड वो कैच कर लेगा और उसको बोलना भी शुरू कर देगा। तो आप नहाते टाइम, खाना खिलाते टाइम, खेलते टाइम, सोते टाइम, हर टाइम आपको बच्चे के साथ क्या करना है, बात करनी है, कन्वर्सेशन करना है, इजी इजी वर्ड्स यूज़ करने हैं और इंटरेस्टिंग वे में बात करना है ताकि बच्चा सुने तो वो बोलना भी सीखे। इसीलिए आपने देखा होगा वो बच्चे जो जॉइंट फैमिली में रहते हैं वो जल्दी बोलना सीख जाते हैं और जो न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं वो बच्चे थोड़ा सा लेट बोलना सीखते हैं, क्योंकि उनके साथ कन्वर्सेशन करने के लिए सिर्फ एक मदर ही होती है। तो बच्चे के साथ खूब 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 सारी बातें करें, आपका बच्चा बहुत जल्दी बोलना सीख जाएगा। ये टिप सबसे इम्पोर्टेंट है। दूसरा टिप है बच्चे की इशारे समझना बंद कर दीजिए। बच्चा जब भी आपसे कुछ मांगेगा, मांगता है तो वो इशारे करता है, अ, अ, ऐसे इशारे करता है और आप समझ जाते हो, फटाक से वो चीज़ बच्चे को दे देते हो। तो जब बच्चे की डिमांड पूरी हो रही है तो वो फिर कोशिश क्यों करेगा आपको अपनी बात समझाने की, बोलने की। तो आप बच्चे के इशारे समझना बंद कर दीजिए। जब बच्चे ने इशारे से कुछ मांगा, आपको पता चल गया उसने क्या मांगा है, तो आप क्या करेंगे, उस चीज़ को उठाएंगे और बच्चे से पूछेंगे आपको ये चाहिए। फॉर एग्जांपल मान लीजिए बच्चे ने मांगा है, ये एक टॉय बच्चे ने मांगा है, तो आप बच्चे को बोलेंगे आपको ये चाहिए, तो बच्चे को अगर चाहिए होगा तो वो बोलेगा हाँ, और अगर नहीं चाहिए होगा तो बोलेगा ना। तो उसको जो चीज़ चाहिए दोबारा दूसरी चीज़ उठाई, बोली आपको ये चाहिए, बच्चे ने बोला हाँ, तो आपको क्या बोलना है, अच्छा आपको लायन चाहिए, तो पहले बोलो लायन मम्मा लायन दे दो, तो आपको ऐसे बोलना है। तो बच्चा क्या है, सीखेगा और कोशिश करेगा। जब आप इशारे समझना बंद कर दोगे तो बच्चे के पास कोई ऑप्शन नहीं रहता, उसको सीखना पड़ेगा, क्योंकि उसको अपनी बात तो आपको समझानी है। अब आपने इशारे समझने बंद कर दिए तो उसके पास ऑप्शन क्या है, बोलने का। वो बोलेगा तब जब उसको उस चीज़ का नाम पता होगा। तो जब भी वो इशारा करके मांगेगा आपको उस चीज़ का नाम उसको बता देना है, आपको लायन चाहिए, आपको फ्रूट चाहिए, आपको पानी चाहिए, तो बच्चा उन वर्ड को सीखेगा और बोलेगा हाँ पानी। तो ऐसे ही वो सीखते हैं। तीसरा टिप है, बच्चे को जब बोलना सिखा रहे हैं तो वर्ड्स के साथ शुरू करें। ज़्यादा लंबे सेंटेंस में अगर बच्चे से बात करेंगे या बच्चे को सिखाएंगे तो बच्चा नहीं सीख पाएगा। तो बच्चे को छोटे-छोटे वर्ड्स में बताएं, जैसे मम्मा पापा, बोलो बेटा मम्मा पापा, दादा दादी, पानी, खाना, एप्पल, बनाना, इस टाइप से छोटे-छोटे वर्ड बच्चा जो है वो जल्दी सीखता है। और कभी भी तुतला के बात नहीं करनी है बच्चे के साथ, हमेशा बिल्कुल क्लियर बोलना है, तो बच्चा भी जो है वो क्लियर ही बोलेगा। तुतला के बोलते हैं तो बच्चे का प्रोनाउंसिएशन आप ख़राब कर रहे हैं और अपना आगे का काम आप बढ़ा रहे हैं, क्योंकि फिर कुछ टाइम के बाद आपको उसको बोलना पड़ेगा तुतलाना मत बंद करो, ऐसे बोलो। तो शुरू में ही उसको क्लियर बोलना सिखाएं, वो जैसा सुनेगा वैसा ही वो बोलेगा। नेक्स्ट है, बच्चा बच्चे के साथ बहुत जल्दी सीखता है। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है तो आस-पास पड़ोस में कहीं कहीं भी नहीं है तो जब पार्क में लेके जाते हैं तो डेफिनेटली वहाँ बच्चे आते होंगे। बच्चे को दूसरे बच्चों के साथ घुलने मिलने दीजिए, तभी वो बहुत जल्दी बोलना सीख जाएगा। जो चीज़ हम नहीं सिखा सकते ना, वो दूसरे बच्चे बहुत जल्दी सिखा देते हैं। तो जैसे ही आपका बच्चा दूसरे बच्चों के साथ घुलना मिलना शुरू कर देगा, वो बोलना भी शुरू कर देगा। लास्ट टिप है कि बच्चे के साथ खूब सारी राइम्स गाएं और उसको स्टोरीज सुनाएं। अब पूरा दिन हम कन्वर्सेशन करते करते भी बोर हो जाते हैं, क्योंकि बच्चे तो पूरा दिन खेलते रहते हैं, तो हम भी बोल बोल के थक जाते हैं। तो जब आप बोल बोल के परेशान हो जाओ तो आपको क्या यूज़ करना है, राइम्स। और राइम्स में बच्चों को इंटरेस्ट भी आता है और वो उनको कैच भी बहुत जल्दी करते हैं। अब ये नहीं करना कि मोबाइल में राइम चला के बच्चे को दे दिया कि बच्चा सुन लो और सीख लो, ऐसे नहीं करना। आपको उसके साथ राइम्स गाना है, थोड़ा सा डांस करते हुए गा लो, इंटरेस्टिंग वे में गा लो, तो बच्चा राइम्स के थ्रू बहुत जल्दी बोलना सीख जाएगा। सोते टाइम उसको स्टोरीज सुनाइए या खाना खिलाते टाइम उसको स्टोरीज सुनाइए, उस टाइम पे भी स्टोरी को भी थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में, थोड़ा फेस एक्सप्रेशन के साथ आप बोलेंगे तो बच्चा उन वर्ड्स को कैच कर लेता है। देखिए, जो बोलने का प्रोसीजर है उसमें हमारी जीभ, हमारा जबड़ा, हमारा गले में जो साउंड निकालने वाले अंग होते हैं वो ये सब इन्वॉल्व होते हैं, और सबसे मेन सुनने की एबिलिटी। तो ये सब जब बच्चे में होगा तब वो क्या करते हैं, बोलते हैं।
तो इसमें हो सकता है बच्चे की जीभ की मूवमेंट नहीं हो रही है, उसका बोलने वाला अंग उसमें कोई दिक्कत है, या उसके सुनने में उसको कोई प्रॉब्लम है तो वो सुनेगा नहीं तो बोलेगा भी नहीं। लेकिन हमें ये सब चीज़ें पता कैसे चलेंगी और कब किस एज में हमें डॉक्टर से ये कंसल्ट करना है। तो देखिए, अगर चौदह महीने का आपका बच्चा हो गया है और वो तीन चार वर्ड्स ही बोलता है, उससे ज़्यादा नहीं बोल रहा या फिर एक भी वर्ड नहीं बोल रहा, तो फिर ये टेंशन की बात है। और अगर बीस महीने का आपका बच्चा हो गया है और वो दस से बीस वर्ड्स भी नहीं बोल पाता तो भी ये दिक्कत है। दस से बीस वर्ड मतलब क्लियर वर्ड होने चाहिए, मम्मा पापा खाना पानी आ जाओ जाओ इधर उधर, इस टाइप के मतलब कुछ भी वर्ड वो बोले, लेकिन दस से बीस वर्ड अगर वो बोल रहा है तो इट्स ओके. लेकिन अगर वो दस वर्ड भी नहीं बोलता है, बीस महीने का हो गया है, तो आपको कंसल्ट करना है डॉक्टर से। डॉक्टर उसको अच्छे से चेक करेंगे और आपको बताएंगे कि उसको कोई प्रॉब्लम है भी या नहीं। हो सकता है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस सिर्फ आप उसके साथ कन्वर्सेशन कम कर रहे हैं इसलिए वो नहीं बोल पा रहा है। तो सबसे पहले डॉक्टर से ही कंसल्ट करना है, डायरेक्ट कहीं स्पीच थेरेपी करवाने के लिए मत चले जाना। तो एक बार आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लेंगे तो डॉक्टर अपने आप ही बता देंगे कि उसको आपको स्पीच थेरेपी के लिए ले जाना चाहिए या नहीं ले जाना चाहिए। तो आई होप मेरे इस वीडियो से आपकी ज़रूर कुछ हेल्प होगी, और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को जितने पेरेंट्स के साथ हो सके शेयर ज़रूर करना। तो मिलती हूँ आपको ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें।